हेलो दोस्तों, क्या हालचाल? मेरा नाम है विकास और एक बार फिर स्वागत है आप सबका हमारे वीकली tech news के एक और एपिसोड में। एंड इस वीक भी काफी सारे अपडेट्स हैं, अगर कुछ मिस नहीं करना चाहते तो वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना ताकि आप लोग भी अपडेटेड हो जाओ कि टेक्नोलॉजी की दुनिया में आखिर क्या कुछ चल रहा है। तो वीडियो अच्छा लगे लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब भी कर लेना और फटाफट से आज की वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली खबर की बात करते हैं तो आप लोगों को मालूम होगा Windows 11 के अंदर Android apps का सपोर्ट आ चुका है और ये अभी स्टेबल या फिर बीटा वर्जन में नहीं, सिर्फ आपको डेवलपर प्रीव्यू के अंदर देखने को मिलता है। लेकिन अब खबर आ रही है कि बीटा वर्जन के अंदर फरवरी के महीने में आपको ये सपोर्ट देखने को मिल जाएगा और उसके बाद में स्टेबल वर्जन में भी आ जाएगा। तो हो सकता है अगले महीने या फिर उसके अगले महीने तक आपको स्टेबल वर्जन में भी देखने को मिल जाए। इसी के अलावा एक खबर आ रही है गूगल की तरफ से, तो प्ले स्टोर के अंदर फाइनली पाया गया है कि वहां पे डाउनलोड फॉर विंडोज का भी आपको बटन देखने मिलता है। मतलब अभी जब आप किसी ऐप को इंस्टॉल करते हो अपने फोन पे या फिर अपने कंप्यूटर के थ्रू करते हो तो वहां पे आपको मिलता है इंस्टॉल ऑन your phone. तो इसी तरह से वहां पे एक बटन आपको देखने मिलेगा इंस्टॉल ऑन विंडोज। तो ये चीज कंफर्म कर देती है कि माइक्रोसॉफ्ट और गूगल पूरी तरह से तैयारी में है, जहां आप अपने Android apps को विंडोज पीसी पे यूज कर सकते हो। और अगली खबर आ रही है मोटोरोला की तरफ से। दरअसल इनका एक सुपर फोन, हाँ मैं तो यही कहने वाला हूं, वो लीक हो गया कि इस फोन के स्पेक्स ही ऐसे हैं। सबसे पहले नाम की बात करते हैं तो उसका नाम होने वाला है motorola frontier 22। इस फोन के अंदर आपको क्या कुछ नहीं देखने को मिलेगा। सबसे पहला और मेन हाईलाइटेड फीचर जो इस फोन का है वो है 200 मेगापिक्सल का कैमरा। इसके अलावा जो दूसरा स्पेसिफिकेशन है 125 वॉट की वायर्ड चार्जिंग, वायरलेस चार्जिंग भी हो सकती है बट वो कम होगी। 125 वॉट की वायर्ड चार्जिंग आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा आपको जो प्रोसेसर मिलेगा वो होगा क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 8475। अब ये कौन सा प्रोसेसर है तो ये अंदाजा लगाया जा रहा है स्नैपड्रैगन 8 जेन 1 का प्लस एडिशन हो सकता है, जो कि अभी तक हम लोगों को सुनने को भी नहीं मिला। इसके अलावा इस फोन के अंदर आपको एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलेगी जिसका स्क्रीन रिफ्रेश रेट जो होगा 144 हर्ट्ज का होने वाला है। बैटरी की बात करें तो 4500 mAh की होगी। और इसके अलावा भाई इस फोन के अंदर आपको क्या चाहिए, सुपर फोन बनाए जो इसको, जो फोटो लीक हो गया ये वो भी बहुत ज्यादा तगड़ी है। तो देखते हैं कब तक ये फोन हम लोगों के सामने आता है और क्या कुछ इसके बाकी स्पेक्स रहते हैं। अगली खबर आ रही है सैमसंग की तरफ से। तो सैमसंग अपना अनपैक्ड इवेंट जो कि वो हर साल करते आ रहे हैं पिछले कुछ सालों से, उसको इस साल भी करने वाले हैं और ये होगा 9 फरवरी को। इसके अंदर आपको क्या देखने मिलेगा, सैमसंग के जो भी प्योर फ्लैगशिप लेवल के फोन होते हैं S twenty two, S twenty two plus, S twenty two ultra, ये सारे फोन आपको इसके अंदर देखने को मिलेंगे लॉन्च होते हुए। हो सकता है इसी इवेंट में आपको कुछ छोटे मोटे और गैजेट्स भी, जैसे इसकी वॉच होती है या फिर और भी बाकी के टैबलेट वगैरह होते हैं, वो भी देखने मिल जाएं। और बाकी 9 फरवरी को ही पता चलेगा कि सैमसंग क्या कुछ कमाल करता है। अगली खबर माइक्रोमैक्स की तरफ से, तो इन्होंने भी अपना लेटेस्ट स्मार्टफोन इंडिया में लॉन्च कर दिया जो कि 25 जनवरी को हुआ। और इस फोन के अंदर आपको क्या कुछ देखने को मिलता है, सबसे पहले इस फोन की बात करें तो चार जीबी की रैम देखने मिलती है, इसी के साथ में सिक्सटी फोर जीबी की इंटरनल स्टोरेज देखने मिलती है।
फोन के अंदर आपको एमोलेड स्क्रीन देखने को मिलती है, कोई फास्टर रिफ्रेश रेट देखने नहीं मिलता, 60 हर्ट्ज का ही नॉर्मल रेट है। इसके अलावा 5000 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है, 30 वॉट का चार्जर देखने को मिल जाता है जो कि आपको फोन के साथ ही बॉक्स के अंदर मिल जाता है। और इसके अलावा जो फोन है दिखने में काफी ज्यादा अमेजिंग है। और कीमत की बात करें तो कीमत सिर्फ इस फोन की साढ़े तेरह हजार रुपए है। इंट्रोडक्टरी प्राइस की बात करें, यानी कि जब कोई कंपनी अपना फोन लाती है तो पहली सेल के दौरान वो उसे कुछ कम रेटों पर बेचती है, तो वो कीमत इस फोन की लगभग साढ़े बारह हजार रुपए है। और साढ़े बारह हजार इवन साढ़े तेरह हजार में भी ये फोन अपने आप में काफी ज्यादा इंप्रेसिव बन जाता है। एक चीज जो इसे इंप्रेसिव और बनाती है, बताना मैं भूल गया था, वो है इसका प्रोसेसर जो कि है मीडियाटेक का हेलियो जी नाइंटी फाइव। और ये प्रोसेसर अपने आप में काफी पावरफुल है, तो आप इस पे गेमिंग वगैरह भी कर सकते हो, इवन इसकी स्क्रीन भी काफी ज्यादा अच्छी है। और मेरे ख्याल से माइक्रोमैक्स को ना इसके अंदर और भी वेरिएंट लेकर के आने चाहिए थे, छह जीबी वाला एक सौ अट्ठाईस जीबी के साथ में कुछ इस तरह की चीजें होती तो हम लोगों के लिए थोड़ा सा और अच्छा होता। बट फिलहाल अभी हमें यहाँ पे सिर्फ एक ही ऑप्शन मिलता है जिसमें आपको दो कलर ऑप्शन मिल जाते हैं, एक ओक होता है दूसरा ब्लैक होता है, तो आप इनमें से कोई भी चूज कर सकते हो अगर आपको इंटरेस्ट है। और लेनोवो ना गेमिंग फोन बनाता है जो कि उनकी लीजन सीरीज के अंदर आते हैं, तो इसी सीरीज का एक नया फोन फिर से लीक हो गया जिसका नाम है Y90। और इस फोन के अंदर आप यकीन नहीं करोगे क्या कुछ स्पेक्स सुनने को मिल रहे हैं। इस फोन के अंदर ट्वेंटी टू जीबी की रैम होगी, भाई बाईस जीबी की रैम वो फोन के अंदर प्रोवाइड कर रहे हैं। आज तक मैंने कभी नहीं सुना किसी फोन के अंदर बाईस जीबी की रैम। और सिर्फ इतना ही नहीं, इस फोन के अंदर आपको छह सौ चालीस जीबी की इंटरनल स्टोरेज भी देखने को मिलेगी। और ये गेमिंग फोन होने वाला था, इसका मतलब और जो स्पेक्स कभी लीक होकर के हमारे सामने आएंगे वो और भी तबाही होने वाले हैं। तो अभी के लिए इतना पता चला है, और जब ये फोन आएगा कुछ और पता चलता है तो देखते हैं कितना तगड़ा फोन होता है। अगली खबर फ्लिपकार्ट की तरफ से आई, तो फ्लिपकार्ट पे जो ग्रोसरी सर्विस है, आप लोगों ने ग्रोफर्स का नाम सुना होगा, अगर आप लोगों ने बिग बास्केट का नाम सुना तो कुछ वैसी ही सर्विस फ्लिपकार्ट भी प्रोवाइड करता है, जिसमें अभी काफी सारी सिटीज इन्होंने जोड़ दी है। बात आप करते हैं दिल्ली या फिर नोएडा की, क्योंकि मेरे पास में तो यही पड़ता है और यहाँ पे मैंने इनकी सर्विस को काम करते हुए देखा भी है। बट अब खबर आ रही है कि अठारह सौ नई सिटीज के अंदर फ्लिपकार्ट अपनी ग्रोसरी सर्विस को शुरू करने वाला है, तो हो सकता है आप लोगों के यहाँ पे भी ये चीज जल्दी आ जाए। तो आप लोग जाओ अपने फ्लिपकार्ट के ऐप पे चेक करो और चेक करके मुझे बताओ कमेंट में कि क्या आप लोगों के यहाँ पे ग्रोसरी की जो सर्विस है वो फ्लिपकार्ट प्रोवाइड कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। अगली खबर आ रही है जियो की तरफ से, तो जियो दो हज़ार बाईस के अंदर अपना फाइव जी फोन लॉन्च कर सकता है और ये लोग हमेशा अपने फोन को सस्ता रखने की कोशिश कर सकते हैं, तो देखते हैं कितना सस्ता रहेगा। बाकी इस फोन के अंदर आपको क्या कुछ स्पेक्स मिलेंगे सबसे पहले उन पर नजर डाल लेते हैं। फोन के अंदर आपको एक एच डी प्लस स्क्रीन मिलेगी जिसका कि साइज होगा 6.5 इंचेस और फोन के अंदर जो प्रोसेसर होने वाला है वो स्नैपड्रैगन का 480 होगा जो कि एक 5G प्रोसेसर है। इस फोन के अंदर आपको पांच 5G बैंड का सपोर्ट देखने मिलेगा जो कि N three, N five, N twenty eight, N forty और एन सेवेंटी एट होने वाले हैं। फोन के अंदर आपको पांच हजार एम एच की बैटरी, 18 वॉट की चार्जिंग, इसी के साथ में टाइप सी पोर्ट भी देखने को मिलेगा। और ये फोन में आपको 13 मेगापिक्सल का बैक कैमरा, 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा और इसी के साथ में एंड्रॉइड 11 गो देखने को मिल सकता है। तो अभी के समय में लीक के तौर पे काफी कुछ हमारे सामने आ गया है और देखते हैं कब तक इसका कोई सटीक प्रमाण हम लोगों के सामने आता है और कब तक ये फोन खुद एक्चुअल में हमें दिखाई देता है। अब इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से एक नई चीज सुनने को मिली है, वो क्या है कि इंडियन गवर्नमेंट चाहती है कि हमारा अपना खुद का एक ऑपरेटिंग सिस्टम हो जो फोन के अंदर हो। और जाहिर सी बात है अगर इंडिया के लिए बन रहा है तो भाई साहब वो चाहेंगे कि इंडिया में कॉम्पीट करे। और इसी के साथ में इन्होंने इसके लिए बात की है ministry of electronics and information technology MEIT के साथ में। और ये लोग चाहते हैं कि एक ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम तैयार हो जिसको इंडिया के लोग यूज करें और ये एंड्रॉइड और आईओएस के साथ में सीधा सीधा कंपीट कर पाए, जो कि बहुत ज्यादा मुश्किल मुझे सुनने में लग रहा है, लेकिन अगर ऐसा हो गया तो मजा ही आ जाएगा। वेल, सब कुछ अपना हो तो भाई अलग ही फील होती है। और एप्पल की तरफ से खबर ये आ रही है कि एप्पल हो सकता है कि गेमिंग कंसोल पे काम कर रहा हो, क्योंकि एप्पल का जो कॉम्पिटिटर है माइक्रोसॉफ्ट, वो भी अपने गेमिंग कंसोल्स बनाता है। इवन बात करते हैं सोनी की तो वो भी बनाते हैं, एक्सबॉक्स का नाम आप लोगों ने सुना होगा, प्ले स्टेशन का नाम आप लोगों ने सुना होगा। इसके अलावा और भी कंपनियां, ये तो वो थी जो सबसे ज्यादा धूम मचा रही है। अब खबर आ रही है कि एप्पल भी अपने एक ऐसे प्रोडक्ट पे शायद काम कर रहा है और हो सकता है आपको आने वाले कुछ सालों में, कुछ महीनों में ये प्रोडक्ट देखने को मिल जाए। वैसे ऐसा पहली बार नहीं है जब एप्पल किसी गेमिंग कंसोल पे काम कर रहा है। अब से ठीक 24 साल पहले, मेरी उम्र 25 साल है, जब मैं एक साल का था ना, उस समय पे एप्पल ने अपना गेमिंग कंसोल बनाया था जो कि बुरी तरह से फ्लॉप हुआ। उसके बाद में एप्पल ने उन चीजों पे काम करना बंद कर दिया, कहा कि चीजों को सिंपल रखो, बट अब फाइनली वो उस चीज पे काम कर रहे हैं। और भाई आज के समय में मुझे लगता है बवाल मचा देंगे, क्योंकि वो रखेंगे कि नॉर्मल पचास हजार का था, अपना पांच लाख का रखो, जनता की किडनी ले लो, अपने आप हिट हो जाएगा। वो एप्पल यार कुछ भी कर सकता है। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। अभी मैंने कहा ना वो एप्पल है कुछ भी कर सकते हैं, तो इनके जो सीईओ हैं टिम कुक साहब, उन्होंने अपने मेटावर्स की एक झलक दिखा दी है, जहां पे कुछ ऐप्स दिखाई हैं, उनकी कुछ कीमत है वो सामने आई है कि कैसे कैसे कौन कौन सी ऐप्स होंगी। मतलब मेटावर्स जो दुनिया ये लोग बना रहे हैं ना आर्टिफिशियल, उसके अंदर जो ऐप्स आप लोगों को खरीदनी पड़ेंगी उनका एक झलक दिखा दिया है। अभी नहीं पता क्या कुछ ऐप्स हैं, क्या कुछ कीमत है, बट ऐसा कुछ कर दिया है। तो मुझे लगता है आने वाले दिनों में एप्पल सीरियस है मेटावर्स को लेकर के, और आपको एप्पल की तरफ से कुछ तगड़ा भी देखने को मिल सकता है, या शायद फेलियर भी, क्योंकि मुझे मेटावर्स में उतना ज्यादा इंटरेस्ट नहीं है। अगली खबर मेरे उन भाइयों के लिए आ रही है जो मेरी कस्टम रोम की वीडियोस को बहुत प्यार देते हैं, एंड्रॉइड कस्टमाइजेशन की वीडियोस को बहुत प्यार देते हैं। तो फाइनली मैजिस्क वर्जन 24 आ चुका है, जिसके साथ में आपको कुछ अच्छा तो देखने नहीं मिलता, बस इतना ही है कि एंड्रॉइड 12 के जो डिवाइसेस थे उन पे अच्छी तरह से कंपैटिबल है, उनके साथ में बहुत बढ़िया तरीके से काम करता है। बट इसके अंदर आपको कमियां जरूर देखने को मिलती है, जिसके अंदर से रिपोजिटरी जहां से आप मैजिस्क के जो मॉड्यूल्स होते थे उनको डाउनलोड करते थे वो हटा दी गई है। इसके अलावा दूसरी चीज की बात करते हैं तो दूसरी चीज क्या हुआ करती थी, इसके अंदर आपको मैजिस्क हाइड देखने को मिलता था जिससे आप सेफ्टी नेट को बाईपास करते थे, उस चीज को भी हटा दिया गया है। तो आप इन चीजों को दूसरे तरीके से करोगे, अब नॉर्मली आप ऐसा नहीं कर सकते। अगली खबर आ रही है वन प्लस की तरफ से। रोहेश भाई के स्टाइल में बोले तो वन अंड प्लस शंड और पता नहीं क्या क्या। तो भाई साहब जो ओप्पो है और जो वन प्लस है, आपको पता होगा इनका मतलब मर्जर हो गया था कुछ समय पहले, और फिर बताया था कि कुछ ऑक्सीजन ओएस और कुछ कलर ओएस को मिलाकर के एक अलग ही यूनिफाइड ओएस बनाएंगे। तो अब सुनने में आ रहा है इसका नाम होने वाला है H2O।
OS, यानी कि H2O का मतलब देखें अगर केमिस्ट्री से अपना सीधे सीधे तरीके से, तो इसका मतलब बनता है वाटर, यानी कि वाटर ओएस अब ये लोग बनाने वाले हैं। मतलब पता नहीं इसका नाम तो H2O ही अभी सुनने को मिल रहा है, और ये आपको हो सकता है आने वाले दिनों में देखने मिले वन प्लस के फोन में। वैसे अभी सिर्फ लीक्स हैं, रूमर्स हैं, नाम कुछ और भी हो सकता है, चीजें अलग भी हो सकती हैं, बट जितना सुनने मिला उतना आप लोगों को भी बता दिया। और अब बात कर लेते हैं हमने पबजी मोबाइल की। तो देखो इसको फाइनली बैन करने की जो बातें हैं वो चल रही हैं पाकिस्तान में। कह रहा मैं फर्क नहीं पड़ता, कर दो वहां पे जो भी कर रहे हो। और ऐसा क्यों चल रहा है? क्योंकि वहां पे एक बच्चे ने अपनी मम्मी पर अटैक कर दिया, अपने भाई बहन को पीट दिया। आई मीन मुक्केबाजी नहीं, सीधा गोली की बात मैं यहाँ पे कर रहा हूं। तो इसके चलते जो वहां की पुलिस है, ये दरअसल लाहौर में पंजाब का केस है, तो पुलिस अब लग रही है इस गेम को बैन करने में। तो हो सकता है पाकिस्तान पुलिस या लाहौर पुलिस या पंजाब पुलिस जो भी है वो इस गेम को वहां पे बैन कर दे इन्हीं ही चीजों को देखते हुए। और यार ये ना गलत चीज है, दुनिया में ना जाने कितनी जगह पे देखने को मिलती है। और एक छोटी सी खबर या फिर कह सकते हैं एक मोटी सी खबर या फिर एक बड़ी सी खबर कह सकते हैं जो आ रही है पबजी न्यू स्टेट की तरफ से। पबजी न्यू स्टेट का नाम बदल दिया है, पता नहीं यार इतना अच्छा खासा नाम तो था पबजी न्यू स्टेट, तो अब इसका नाम कर दिया है new state mobile. PUBG mobile India, battlegrounds mobile India, PUBG PC, PUBG battlegrounds, PUBG new state, new state mobile. तो पता नहीं हो क्या रहा है, मुझे समझ में नहीं आ रहा ये लोग क्या अपने नामों के साथ में करना चाहते हैं। बट जो भी है अपने को क्या, गेम वही रहना चाहिए, मजा वही आना चाहिए, कर लो आप लोगों को जो भी करना। और ऐसे उड़ती उड़ती एक खबर आई है फेसबुक की तरफ से। तो फेसबुक का जो मैसेंजर होता है उसके अंदर जो आप ग्रुप में कॉल्स करते हो, वीडियो कॉल, वॉइस कॉल, वो अब इनक्रिप्टेड है, यानी कि सेफ है, अब कोई दूसरा बांजी नहीं मार सकता, आपके डेटा वेटा को हैक नहीं कर सकता। तो हाँ, थोड़ी सी सिक्योरिटी को नजर में रखते हुए फेसबुक वालों ने कुछ अच्छी चीजें भी करी है, बट फिर भी मुझे तो ये लोग एक नंबर के चोर ही लगते हैं, मुझे इन पे रत्ती भर भरोसा नहीं है। और अब जाते जाते ना आपको कुछ स्टैट्स बता देते हैं, कुछ नंबर बता देते हैं। तो सबसे पहली बात तो इंडिया में जो नंबर वन स्मार्टफोन ब्रांड है वो कौन है? मेरे ख्याल से शाओमी आप लोग कहोगे तो बिल्कुल सही आप लोग कह रहे हो, शाओमी ही है। शाओमी से पहले सैमसंग हुआ करता था, बट खबर आ रही है हमारा नौजवान लौंडा रियलमी नंबर वन बनने की कगार पे है। और आसपास की चीजों को एब्जॉर्ब करके पता भी चलता है कि ये चीज एक दिन तो होनी ही थी, तो हो सकता है आपको जल्दी होते हुए देखने को मिल जाए। शाओमी और इसके अलावा सैमसंग दोनों को ही ओवरटेक करके रियलमी नंबर वन की पोजीशन कब जाने वाला है, तो मुबारक हो रियलमी वालों को। और एक कमाल की बात आप लोगों को और बताना चाहता हूं, हम लोग सोचते हैं कि चाइना वाले हर चीज में अपने प्रोडक्ट को ही आगे रखते हैं, तो ये बात कहीं से कहीं तक देखा जाए तो ठीक भी है और गलत भी है। गलत कैसे है, अभी गलत साबित कर देता हूं। तो आपको पता होगा ओप्पो और वीवो जो हैं वो चाइनीज मैन्युफैक्चरर हैं, यानी कि चाइनीज कंपनियां हैं जो मोबाइल फोन बनाती हैं, और टेक्निकली उनको नंबर वन होना चाहिए वहां पे, और वो थी भी अब तक। लेकिन अब अगर बात करते हैं तो आईफोन बाजी मार गया, चाइना में नंबर वन सप्लायर बन गया है आईफोन मार्केट का, तो भाई साहब अब चाइना वाले आईफोन ज्यादा पसंद करते हैं अपने खुद के बनाए हुए फोन्स के मुकाबले। तो बस इतना ही था आज के इस वीडियो में। उम्मीद करता हूं काफी सारी tech news आप लोगों के साथ में शेयर कर चुका हूं, और भी हैं भाई। मैं इस वीडियो को चाहूं तो पूरा एक घंटे का बना सकता हूं, बट क्या फायदा, आप लोग उतना नहीं झेल पाओगे, तो कोई बात नहीं। आज के इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं। अगले हफ्ते जब भी tech news इकट्ठी हो जाएंगे फिर आप लोगों के सामने हाजिर हो जाएंगे। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, कमेंट कर देना आपको क्या कुछ पसंद आया। इसके अलावा भाई साहब शेयर कर सकते हो दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लेना, बेल आइकन भी प्रेस कर देना, क्योंकि आपको यहाँ पे ना छत्तीस तरह का कंटेंट मिलता है, आपको एक तरह का तो पसंद आएगा ही आएगा। इसके अलावा मुझसे जुड़ सकते हो इंस्टाग्राम पे, वहां पे भी आपको कुछ तोड़ू फोड़ू कंटेंट देखने को मिल जाता है, तो हाँ वहां पे भी आप लोग मजे करते हैं, बात बात भी कर सकते हैं। मैं आपसे मिलता हूं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।